नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके और हमारे अपने प्लेटफॉर्म Exam Power के ऊपर। जैसा कि आपको पता है, अंडरस्टैंडिंग क्वाड्रिलेटरल हम क्लास एट्थ NCERT में पढ़ रहे थे और हमने फोर्थ तक क्वेश्चन जो है वो डिस्कस कर लिए थे। आज के इस वीडियो में हम फाइव नंबर का क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, स्टार्ट करने वाले हैं। उसके बाद में सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन जितने भी क्वेश्चन है वो सारे कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और उसके बाद में एक्सरसाइज 3.2 पे अपन आ जाएंगे। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी, सभी लोगों को पता होगा कि आ, मैंने जो है वो बाकी चैप्टर भी NCERT के करवाए हैं, तो आप Playlist चेक कर सकते हैं क्योंकि मैं पूरी की पूरी NCERT आपको कराने वाला हूं। और डेली सेवन पी एम पे आपको वीडियो मिलती है प्रीमियर की फॉर्म में। लाइव भी बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है, as soon as possible live classes भी अपन स्टार्ट कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अंडरस्टैंडिंग क्वाड्रिलेटरल का जो बेसिक था वो मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बनाया है, तो आप जाके देख सकते हैं। आपको पार्ट वन, पार्ट टू या लेक्चर वन, लेक्चर टू, लेक्चर थ्री इस तरीके से जो है वो आपको दिख जाएगा टाइटल में, या फिर थंबनेल पे भी आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। जब आप Playlist में जाएंगे तो Playlist में आपको सारी चीज़ें एक साथ में दिखाई देने वाली हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं अपन आज का हमारा जो सेशन है इसके अंदर हम क्या डिस्कस करने वाले हैं। इसमें हम क्वेश्चन नंबर फाइव कवर करने वाले हैं जो आपके क्लास एट्थ NCERT का है और चैप्टर का नाम है अंडरस्टैंडिंग क्वाड्रिलेटरल। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, लेकिन जो भी बच्चे फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिए। अब क्वेश्चन नंबर फाइव का जो स्टेटमेंट है वो क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है what is a regular polygon, what is a regular polygon, state the name of a regular polygon of. अगर किसी रेगुलर पॉलीगन की तीन साइडें होती हैं तो वो कौन सा होता है, वो रेगुलर पॉलीगन होता है कि नहीं होता है, राइट, या फिर कौन सा नाम होता है उसका वो बताना है, डायग्राम कैसा होता है। दूसरे नंबर पे चार साइडें होंगी तो क्या होगा, और छः नंबर पे जो छः साइडें होंगी तो क्या होगा। तो all side are equal and all angles are equal, ये पहली कंडीशन होती है रेगुलर के अंदर, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर रेगुलर की बात की जा रही है। तो रेगुलर के अंदर अगर मैं एक लाइन, ये जो तीनों क्वेश्चंस के लिए है वो ये है कि all sides, all sides and all sides are equal and all angle are equal. ये कंडीशन जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप रेगुलर की बात कर रहे हैं, एंगल्स आर इक्वल, ठीक है जी, ये होनी चाहिए। तो ये जहाँ पे फुलफिल होती है उसका नाम आप लिख सकते हो। तो तीन साइड में, वैसे तो तीन साइड से ट्रायंगल बनता है। पहले नंबर की क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो उसमें बोला गया कि साइडें जो दे रखी है वो आपको तीन दे रखी हैं, तो तीन साइड्स में वैसे तो ट्रायंगल बनता है, बट ट्रायंगल में ऐसा कौन सा ट्रायंगल होता है जिसकी तीनों साइडें इक्वल होती हैं और तीनों एंगल इक्वल होते हैं। तो आपका जवाब होगा इक्विलेटरल ट्रायंगल। क्या जवाब होगा आपका? इक्विलेटरल इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है जी। चलिए अब चलते हैं अपन नेक्स्ट की तरफ, इक्विलेटरल ट्रायंगल। उसके बाद में सेकंड नंबर पे आपको बोला गया चार साइड है, तो चार साइड के जो भी डायग्राम बनते हैं उनको अपन बोलते हैं क्वाड्रिलेटरल। क्या बोलते हैं दोस्तों? क्वाड्रिलेटरल बोलते हैं। बट क्वाड्रिलेटरल भी बहुत सारे टाइप के होते हैं। ऐसे कौन से क्वाड्रिलेटरल हैं जो रेगुलर होते हैं, उसमें से किसी भी एक का नाम बताना है। तो मुझे पता है स्क्वायर एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल है जिसके तीन, चारों साइडें इक्वल होती हैं, ठीक है, चारों साइडें और चारों एंगल उसके इक्वल होते हैं, तो उसको कह देंगे स्क्वायर। और छह साइड से तो ऑब्वियस सी बात है क्या बनता है, हेक्सागन, तो इसका आंसर हो जाएगा हेक्सागन, ठीक है। सिक्स साइड यानी थर्ड नंबर वाले का आंसर हो गया हेक्सागन। होप कि आपको समझ में आया है। चलिए अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी हमारा बहुत ही प्यारा और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। उसमें छोटे-छोटे डायग्राम दे रखे हैं आपको और वन बाई वन हम उन क्वेश्चंस को डिस्कस करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उनमें एंगल हमें फाइंड करके बताना है, एंगल फाइंड करने वाले वो क्वेश्चंस हैं, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए, find the angle measure x in the following figure. आपको चार क्वेश्चन दिए हुए हैं ए बी सी डी, ठीक है। तो जो इन चारों क्वेश्चन में आपको बताना है कि जहाँ पे एक्स लिखा हुआ है उसका मेजर कितना होगा। तो देखिए यहाँ पे ये वाला डायग्राम आपको दे रखा है, जहाँ पे ये 50 डिग्री आपको दे रखा है, ये 130 दे रखा है, ये 120 दे रखा है, ये एक्स डिग्री दे रखा है। तो आपको ये एक्स डिग्री फाइंड करके बताना है। तो सबसे पहले अगर मैं सॉल्यूशन करूँ ए का, सॉल्यूशन की अगर मैं बात करूँ ए नंबर के क्वेश्चन की, तो इसके अंदर जो डायग्राम आपको गिवन है सबसे पहले आप उसको बना लीजिए। डायग्राम कुछ इस तरीके से आपको गिवन है जो कि आप देख पा रहे होंगे, ठीक है जी। डायग्राम जो है वो कुछ इस तरीके से गिवन है, एग्जैक्टली तो सेम नहीं है बट हाँ ऐसा ही है, राइट। तो इसका ये वाला एंगल आपको 130 डिग्री दे रखा है, ये वाला एंगल जो है वो 50 डिग्री आपको दे रखा है क्वेश्चन में, और ये वाला एंगल जो है ये 120 डिग्री आपको दे रखा है, और ये वाला एंगल जो है वो एक्स डिग्री आपको दे रखा है। ओके, तो अब आपको इसमें ये बताना है कि इस एक्स की वैल्यू क्या होगी। तो sum of all interior angle of quadrilateral, हम जानते हैं कि सम ऑफ, आप लोग भी जानते होंगे, मैं भी जानता हूँ, sum of all interior, all interior angle of a quadrilateral, quadrilateral के जो जितने भी इंटीरियर एंगल है उनका सम कितना होता है, तो आपका जवाब होगा 360 डिग्री। Got it. तो यानी कि इसमें चार एंगल हैं तो चारों का सम 360 के बराबर कर दो। तो पहले वाला 50 हो गया, दूसरे वाला 130 हो गया, तीसरे वाला 120 हो गया, और फोर्थ नंबर पे जो आता है वो हमारा एक्स डिग्री, वो हमें पता नहीं है, तो इसका सम कर दिया हमने इक्वल 360 के। तो एक्स की वैल्यू चाहिए तो 50, 130 और 120 कितने हो जाते हैं आप ऐड करके मुझे बताओ। तो आपका जवाब होगा तीन दो पाँच सौ दो ढाई सौ तीन सौ, कितना हो गया 300। यानी कि मैं लिख सकता हूँ 300 प्लस एक्स, 300 प्लस एक्स बराबर क्या हो जाएगा 360 हो जाएगा। क्लियर। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी 360 माइनस के 300, 360 माइनस के 300 बराबर आ जाएगा क्या, 60 डिग्री। ये हो गया आपका आंसर। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 60 डिग्री आपके x की वैल्यू यहाँ पे जो है वो आपको मिल गई है। Got it. अब इसी तरीके से b वाले को हमें कवर करना है, तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ये हम कवर कर चुके हैं, अब चलते हैं अपन b वाले क्वेश्चन की तरफ कि b वाले में कैसे आप फाइंड करेंगे। ये आपको दे रखा है b वाला, ठीक है। अब b वाले को अगर हमें फाइंड करना है तो यहाँ पे मैं सॉल्यूशन कर रहा हूँ b वाले का, फिर एक एक को रब कर देंगे और फिर उस हिसाब से अपन कर लेंगे ट्राई, ठीक है। तो आपको कोई समस्या फिर नहीं होने वाली है। तो बी वाले की अगर बात करें तो आपको ध्यान से यहाँ पे ये देखना है, 1 2 3 4, चार एंगल बन रहे हैं, राइट। अब उन चारों में से ये x की वैल्यू आपको फाइंड करनी है, यानी आपका अगर मैं डायग्राम की बात करूँ तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा ये 70 डिग्री आपको दे रखा है, ये जो है वो आपको 60 डिग्री दे रखा है, ये आपका x हो गया, ये वाला आपका 90 डिग्री है क्योंकि ये वाला साइन जो है वो 90 को रिप्रेजेंट करता है, तो ये 90 डिग्री हो गया। तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर ये 90 है तो मैं इसको भी 90 बोल सकता हूँ क्योंकि ये परपेंडिकुलर लग रहा है मुझे 90 है तो राइट, तो ये भी 90 हो गया। तो अब मैं जानता हूँ मुझे क्या चाहिए, x की वैल्यू चाहिए, तो मैं जानता हूँ कि जो sum of all interior angle of a quadrilateral, क्योंकि इसकी चार साइड है तो ये क्वाड्रिलेटरल है, तो इन चारों एंगल का सम किसके बराबर होगा, 360 के बराबर होगा। तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं, x plus ninety plus sixty plus seventy बराबर किसकी कर देंगे, 360 के बराबर कर देंगे, ठीक है जी। तो अब आप x की वैल्यू निकालेंगे तो क्या होगा, x बराबर छः छः बारह और एक तेरह, एक सौ तीस में नब्बे को अगर ऐड करते हैं तो आपको यहाँ पे मिल जाता है 130 में 90 को ऐड करते हैं तो राइट, तो आप ऐसा कर दो 360 माइनस वन थर्टी माइनस के नाइन्टी, वन थर्टी कहाँ से आया, इन दोनों को ऐड करके एक साथ में उधर ट्रांसफ़र कर दिया, क्योंकि जब भी मैंने बताया था कोई नंबर प्लस का होता है दूसरी तरफ ट्रांसफ़र करते वो माइनस का हो जाता है। तो ओवरऑल मुझे मिला कि x बराबर 360 माइनस टू टू जीरो यानी 220, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पे, x की वैल्यू आ जाएगी 140 डिग्री। ये हो गई x की वैल्यू, तुम्हारी बात समझ में आई। तो b वाला भी हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब चलते हैं अपन c वाले क्वेश्चन की तरफ, और c वाला थोड़ा सा मुझे अच्छा लग रहा है, बढ़िया है देखने में भी, तो मैं इसको रब कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, कोई दिक्कत नहीं आए, ठीक है। तो चलिए देखिए सी वाला क्वेश्चन क्या कहता है, हमें ध्यान से देखिएगा। और क्वेश्चन की लैंग्वेज भी आप देख सकते हैं, लैंग्वेज में सिर्फ आपसे केवल एंगल पूछा गया है, ज़्यादा टफ लैंग्वेज है नहीं, ऐसा नहीं है कि कोई बहुत ज़्यादा बड़ी कोई टफ लैंग्वेज हो, सर समझ में नहीं आएगा कैसे करेंगे ये वो, ऐसा नहीं है। डायग्राम आपको दे रखा है और डायग्राम के अकॉर्डिंगली जो है वो आपको क्वेश्चन करना है। जिस तरीके से हमने ये दो क्वेश्चन करे जिसके अंदर अपन ने प्रॉपर्टी का यूज किया, Quadiralterals प्रॉपर्टी का यूज किया, ठीक है, उसी प्रकार से हम जो है ये थर्ड वाला यानी जो सी वाला आपको डायग्राम दे रखा है इसको पहले बनाते हैं, क्योंकि वहाँ पे शायद आपको इमेज में क्लियरली समझ में नहीं आ रहा होगा, तो डायग्राम को यहाँ बनाते हैं, उसके बाद इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो डायग्राम देखो कुछ इस तरीके का आपको दे रखा है।
मान लो ये इस तरीके से आपको डायग्राम दे रखा है, राइट। अगर थोड़ा बहुत अगर चेंज होता है तो आप संभाल लीजिएगा, ठीक है। ये दोनों टच नहीं है एक दूसरे के, और ये लाइन यहाँ से गुजर रही है और ये टच लाइन है, ठीक है। ये इसको टच है, ये यहाँ पे टच नहीं है, ये अलग दो एंगल बना रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो थोड़ा सा डिफरेंस इसमें आपको देखने को मिलेगा। आप चाहें तो इसको ऐसा भी बना सकते हैं जैसे मैं आपको बना के दिखाता हूँ, एक मिनट। हम्म, आप इसको इस तरीके से भी जो है वो डायग्राम को बना सकते हैं। पहले ये वाली लाइन ड्रॉ कर लीजिए और फिर उसके बाद में इसको यहाँ पे रख दीजिए और इसको यहाँ पे टच कर दीजिए, ये ऐसा है, ठीक है। तो अब देखो जो आपको गिवन है वो लिख लो। ये आपको थर्टी डिग्री गिवन है, ओके जी। ये वाला और ये वाला आपस में बराबर दे रखे हैं, तो इसको एक्स बोला गया तो ये भी एक्स हो जाएगा। क्वेश्चन में इसी तरीके से बोला गया है। ये आपका वाई है, ठीक है जी, और ये आपका जेड है। ये आपका वाई था, ये आपका जेड है, और ये बाहर वाला आपको सिक्सटी दे रखा है, ओके, और ये इधर वाला आपको सेवेंटी डिग्री दे रखा है। अब इसको सॉल्व करके मुझे बताना है, तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मैं वाई को फाइंड करूंगा, क्योंकि ये लीनियर पेयर मुझे दिख रहा है, राइट, क्योंकि एक ही लाइन पे दो एंगल बन रहे हैं। That means मैं कह दूंगा कि अगर मैं सी का सॉल्यूशन करूंगा तो मैं बोलूंगा कि एंगल वाई प्लस सेवेंटी डिग्री बराबर हो जाएगा किसके, वन एट्टी के। एंगल वाई प्लस सेवेंटी डिग्री बराबर हो जाएगा वन एट्टी के, तो सेवेंटी को अगर वन एट्टी में से माइनस करेंगे तो एंगल वाई जो है वो मेरे पास में आ जाएगा एक सौ दस, ठीक है। इसी तरीके से जेड मुझे निकालना है तो जेड भी मैं निकाल लूँगा। जेड कैसे निकालूंगा, मैं बोलूँगा एंगल जेड प्लस सिक्सटी बराबर हो गया बेटा किसके, वन एट्टी के। तो अगर ये ऐसा हुआ तो मतलब ये हुआ कि z बराबर किसके हो जाएगा, वन एट्टी माइनस सिक्सटी करेंगे तो वन एट्टी माइनस सिक्सटी करेंगे तो हो जाएगा आपका वन ट्वेंटी। क्या बात समझ में आई आपको यहाँ तक, क्लियर? यानी y की वैल्यू आ गई वन ट्वेंटी, z की वैल्यू आ गई एक सौ दस। यानी ये जो अंदर वाला क्वाड्रिलेटरल की फॉर्म में बन रहा था, एक्चुअली ये क्वाड्रिलेटरल नहीं है, ये पेंटागन है, क्योंकि इसकी पांच साइड हैं। देखो एक दो तीन चार और एक ये साइड, ठीक है, एक ये साइड, पांच साइड है इसके अंदर हैं, तो इसका मतलब ये पेंटागन है। और पेंटागन के अंदर वाले एंगल का जो सम होता है, sum of pentagon, sum of all, ठीक है, sum of all angle of pentagon, ठीक है, sum of all interior angle of pentagon is 540। तो मैं यहाँ पे एक लाइन लिख देता हूँ, sum of, sum of all, sum of all interior angle, sum of all interior angle of pentagon, of pentagon, ठीक है, बराबर कितना होगा 540, यानी 540, बराबर 540 हो जाएगा। तो अब देखो एक दो तीन चार, यानी x और x तो 2x हो जाएगा, तो मैं डायरेक्टली इसको लिख सकता हूँ 2x प्लस एक एंगल आपको 110 निकला था, दूसरे वाला 120 निकला था, तीसरे वाला 30 डिग्री निकला था, और वो बराबर हो गया था 540 के, राइट, यही बताया गया था, बिल्कुल सर ऐसा ही समझाया था। तो अब देखो टू एक्स एक सौ दस और एक सौ बीस कितने होते हैं, 100 और 100 200, 130 हो गया, 130 और 30 कितने हो जाते हैं 160। तो अगर टू एक्स बराबर दो सौ साठ हो जाते हैं, सॉरी, क्योंकि सौ, दो सौ तीस, दो सौ तीस में तीस को ऐड करते हैं, दो सौ तीस प्लस टू थर्टी प्लस थर्टी कितना हो जाता है, टू सिक्सटी हो जाता है। तो फाइव फोर्टी में से अगर मैं माइनस कर देता हूँ टू सिक्सटी को, तो मेरे बच्चे यहाँ पे मुझे मिलता है टू एट्टी। Is that clear? ये मुझे मिल गया टू एट्टी। तो एक्स की वैल्यू कितनी मिल जाएगी मुझे, क्लियर कट मुझे यहाँ से समझ में आ रहा है कि टू एट्टी डिवाइडेड बाई टू अगर मैंने किया तो मुझे मिल गया वन फोर्टी, और वन फोर्टी डिग्री आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, यानी x बराबर कितना आ गया, वन फोर्टी डिग्री आपका जो है वो आंसर हो गया। होप कि आपको समझ में आया है, मैंने जो बताया, मैंने जो समझाया वो अच्छे से क्लियर हो गया है। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर ज़्यादा टफ नहीं है, देखने में आपको लग रहा होगा कि पता नहीं इसमें तो कोई एंगल भी दिया हुआ नहीं है, केवल सिंपल डायग्राम दे रखा है, तो ये अपन कैसे करेंगे। तो देखो मैं आपको बताता हूँ कि इसको कैसे करना है, क्योंकि वास्तव में ये देखा जाए तो इसकी सारी की सारी साइडें बराबर हैं, और जब सारी साइडें इक्वल होती हैं तो वो डायग्राम के जो एंगल बनते हैं वो भी इक्वल होते हैं। ये बात यूनिवर्सल ट्रूथ है, ये बात सच है। हमारे जो महान मैथमेटिशियन थे जिन्होंने भी ज्योमेट्री को डिज़ाइन किया और उसमें ये चैप्टर्स वगैरह रखे, उन्होंने ये क्लियर कट जो है वो बताया, भाई उन्होंने ही जो है वो खोज करी थी, राइट। तो अब देखो डायग्राम मैं आपको दिखाऊं कि ये फोर्थ वाला डी वाला कर रहे हैं अपन, ए बी सी तीनों क्वेश्चन अपन कर चुके हैं, डी वाले को देखते हैं कैसे करना है। तो ध्यान से देखना आप लोग भी और मुझे बताना अगर आपको समझ में आता है अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं होती है तो क्लियर कट जो है वो आप मुझे बताइएगा, मुझे बहुत खुशी मिलेगी, क्योंकि आप लोगों के जो आप लोग रेगुलर बेसिस पे वीडियो देख रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं, तो उससे मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और काफ़ी अच्छा भी लगता है। तो इसी तरीके से मोटिवेशन बनाए रखें और देखते रहें आप लोगों का जो प्यारा परिवार है EXAM POWER, इसके साथ जुड़े रहें। तो डायग्राम थोड़ा सा मैं वापस बनाता हूँ बिकॉज ये डायग्राम जो है वो थोड़ा सा ठीक नहीं बना है। तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है। सबसे पहले मैं इसको, इसको ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है, और इसमें इस तरीके से बनाया गया है ये, ये देखो, ठीक है, थोड़ा सा, हाँ थोड़ा सा ये ऐसे अजीब सा नहीं है। ये वाली साइड, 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 तीनों साइडें आपस में बराबर है। ये वाला एंगल एक्स है तो ऑब्वियस सी बात है ये भी एक्स होगा, ये भी एक्स होगा, ये भी एक्स होगा, ये भी एक्स होगा। क्यों होगा? तो क्यों का रीजन यहाँ पे ये है कि भैया अगर साइड इक्वल है तो एंगल भी इक्वल होने हैं, राइट। तो अगर मैं डी के सॉल्यूशन की बात करूँ तो मैं जानता हूँ इसकी कितनी साइडें हैं, एक दो तीन चार पाँच, और पाँच साइडें होती हैं तो वो क्या होता है, पेंटागन होता है। तो पेंटागन का अभी मैंने एक लाइन लिखाई थी, sum of all interior angle of pentagon is equal to five forty. तो पेंटागन के जितने भी एंगल हैं उनका सबका सम कितना होता है, फाइव फोर्टी होता है। तो मैं लिख सकता हूँ angle X plus angle X plus angle X, क्योंकि सारे एंगल एक्स हैं इसके, ठीक है, प्लस एंगल एक्स, राइट, और प्लस एंगल एक्स बराबर किसके हो जाएगा, 540 के, यानी 540 के हो जाएगा। क्लियर है आपको, समझ में आ रहा है तो मुझे बताते जाना कि यस सर समझ में आ रहा है। 540 तो एक्स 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 यानी पांच बार है, तो मैं लिख सकता हूँ फाइव एक्स, फाइव एक्स बराबर पाँच सौ चालीस है, फाइव फोर्टी है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, five forty divided by five, five forty divided by five करेंगे तो आपका आंसर कितना मिल जाएगा, एक्स की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी 108 डिग्री। होप कि आपको ये समझ में आ गया है कि इस प्रश्न को कैसे करना है। तो सिक्स वाला कंप्लीट हो चुका है, ए बी सी डी चारों पोर्शन में कंप्लीट करवा चुका हूँ आप लोगों को। अब चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ, और क्वेश्चन नंबर सेवन भी बहुत ही बढ़िया है। फिर हमारा कल जो है वो आपका नेक्स्ट वीडियो के अंदर 3.2 मैं स्टार्ट कर दूंगा, और 3.2 भी बहुत ही बढ़िया एक्सरसाइज है जिसमें आपको मज़ा आएगा, बहुत प्यारी एक्सरसाइज है, ठीक है, तो वो अपन कवर कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, और वीडियो जो है वो रेगुलर बेसिस पे पूरा कंप्लीट देखते हुए जाना, क्योंकि आप कंप्लीट देखेंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। चलिए तो अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद आता है सेवन नंबर। देखिए सेवन नंबर का क्वेश्चन आपको कुछ इस तरीके से दे रखा है, दो डायग्राम दिए हुए हैं और इसमें आपको एक्स वाई जेड का वैल्यू बताना है यहाँ पे तो, और इसमें भी X Y Z plus W का वैल्यू बताना है। इसका मतलब ये हुआ कि अंदर वाले ये दो एंगल गिवन है और बाहर वाले तीनों एंगल फाइंड करने हैं और उनका सम हमें बताना है। तो देखिए कैसे करते हैं, दो क्वेश्चन है आपको, तो पहले वाले क्वेश्चन को अपन करने की कोशिश करते हैं, यानी ये जो फर्स्ट डायग्राम, इसको फर्स्ट डायग्राम बोल दो और इसको सेकंड डायग्राम बोल दो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर फर्स्ट वाला क्वेश्चन अगर मैं करना चाहूँ तो मुझे ये ट्रायंगल की फॉर्म नज़र आ रही है। मुझे किसकी नज़र आ रही है ये बेटा, ये मुझे ट्रायंगल की फॉर्म नज़र आ रही है, और ट्रायंगल के अंदर एक प्रॉपर्टी होती है जिसके बारे में आप सब लोग जानते भी होंगे, सब लोगों को पता भी होगा। सबसे पहली बात कौन सी प्रॉपर्टी मैं आपको बताता हूँ, देखिए कि ट्रायंगल के इंटीरियर एंगल जो होते हैं उसका सम कितना होता है। तो ट्रायंगल के जो इंटीरियर एंगल होते हैं उसका सम बेटा होता है 180। तो यहाँ पे दो एंगल आपको गिवन है, ये तीसरा एंगल आप ऑटोमेटिकली फाइंड कर सकते हैं, ऑटोमेटिकली फाइंड कर सकते हैं। तो थर्ड एंगल आप फाइंड करेंगे तो 90, 90 और 30 अगर आप फाइंड करना चाहेंगे तो 90, 120, 120, अ, मतलब कि मैं कह सकता हूँ आप ऐसा कर सकते हैं, इसको आप ले लीजिए, हम्म, कोई भी एंगल वन या कुछ भी रख लीजिए, ठीक है। तो अगर आप न-, 180 में से 90 और 30 को माइनस करते हैं तो कितना मिलता है, तो 180 में से अगर 90 को आप 30 को माइनस करते हैं तो 90 और 30 कितने हो जाते हैं भैया, 90 और 30 हो जाते हैं 120, और 120 में अगर आप 60 ऐड कर देते हैं तो वो हो जाता है 180। दैट मीन्स ये वाला आपका आ गया 60 डिग्री, गॉट इट। अब देखो कितना आसान हो गया। अगर x मुझे फाइंड करना है तो लीनियर पेयर की फॉर्म लगाऊंगा, यहाँ पे लीनियर पेयर अप्लाई करूंगा, यहाँ पे भी लीनियर पेयर अप्लाई करूंगा, यहाँ पे भी लीनियर पेयर अप्लाई करूंगा। मतलब क्या कि अगर मुझे x चाहिए तो मैं बोलूंगा कि एंगल x प्लस नाइन्टी बराबर होगा 180 के, तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एंगल x आ जाएगा 90, ठीक है। फिर अगर मुझे y चाहिए तो मैं बोलूँगा एंगल y प्लस सिक्सटी डिग्री बराबर होगा किसके, 180 डिग्री के। तो 180 में से अगर 60 को माइनस करेंगे तो आ जाएगा y आ जाएगा आपका 120 डिग्री। गॉट इट, बात समझ में आ रही है ना आपको। और इसी तरीके से अगर z प्लस थर्टी डिग्री में कर दूंगा और बराबर कर दूंगा 180 के, लीनियर पेयर क्या होता है, लीनियर पेयर मतलब कि एक ही लाइन पे दो एंगल अगर बने हुए हैं तो उनका सम होता है 180 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ से z मुझे कितना मिल जाएगा, 180 माइनस थर्टी करेंगे तो 150 मिल जाएगा। क्या मैं सही हूँ? बिल्कुल। तो आपको क्या पूछा गया था, आपको बोला गया था फाइंड, पहला क्वेश्चन देखो ये रहा ए वाला, आपको बोला गया था find angle x plus angle y plus angle z बराबर क्या होगा। तो मैंने बोला एंगल x मुझे दे रखा है 90, y मुझे दे रखा है 120 और z मुझे दे रखा है 150। तीनों को सम मैंने किया तो मुझे मिला 360 डिग्री। तो आंसर क्या हो गया, 360 डिग्री हो गया पहले वाले का। गॉट इट। अब चलते हैं अपन सेकंड वाले पे। तो सेकंड वाले को भी कुछ इसी तरीके से अप्लाई करेंगे, राइट। और देखते हैं सेकंड वाला क्या कहता है। तो सेकंड वाले को जरा मैं यहाँ पे कर देता हूँ बी वाला, ठीक है, बी वाले को मैं यहाँ पे कर देता हूँ। बी वाले में भी आप ध्यान से देखो, ये आपको 60 दे रखा है, ये आपको 80 दे रखा है, ये आपको 120 दे रखा है। अब इसकी साइड कितनी है, 4 है, तो ये क्वाड्रिलेटरल है और क्वाड्रिलेटरल के जो इंटीरियर एंगल होते हैं उनका सम कितना होता है, 360 होता है। तो 80, 120, 60, तो ये कितना आ जाएगा ये वाला एंगल। तो आप 360 में से 120 को, 80 को और 60 को माइनस कर दो, आपका ये वाला एंगल आ जाएगा। तो आप माइनस करो 120 और 80 260 मतलब 100, ये कितना हो गया आपका 100 डिग्री हो गया, 100 हो गया। तो अब देखो ये लीनियर पेयर लगाओ, यहाँ पे, यहाँ पे लीनियर पेयर लगाओ, यहाँ पे लीनियर पेयर लगाओ और यहाँ पे लीनियर पेयर लगाओ। तो वन बाई वन मैं लीनियर पेयर लगाता जाता हूँ। अगर मुझे एंगल एक्स चाहिए तो एंगल एक्स प्लस 120 अगर मैं करता हूँ 180 के बराबर, तो यहाँ से जो एक्स मुझे मिलेगा तो एक्स मुझे मिल जाएगा 60 degree. Got it. Similarly x के बाद मुझे y निकालना है, तो एंगल y प्लस 80 डिग्री बराबर मैं कर दूंगा किसके, angle x, angle y plus 80 degree बराबर कर दूंगा मैं 180 डिग्री के। तो ये मेरा कितना आ जाएगा, y कितना आ जाएगा, y आ जाएगा 100 डिग्री, ठीक है जी। अब उसके बाद में मैं जाता हूँ z के ऊपर, फिर आऊँगा w के ऊपर। तो z के ऊपर जाऊँगा तो एंगल z प्लस 60 डिग्री अगर मैं करता हूँ बराबर 180 के, और ये बराबर कर दिया, तो एंगल z कितना आ जाएगा भाई, सिंपल सी बात है 120 डिग्री आ जाएगा। क्या बात समझ में आ रही है आप लोगों की? बिल्कुल। अब जाते हैं W के ऊपर, तो एंगल W प्लस 100 बराबर अगर मैं 180 करता हूँ तो ये किसके बराबर हो जाएगा भाई, W किसके बराबर आ जाएगा, W आ जाएगा आपके 100 के बराबर, क्योंकि 180 में से 100 को माइनस करेंगे 180 मिलेगा। अब मुझे फाइंड क्या करना था, मुझे फाइंड करना है x प्लस y plus Z plus W, ठीक है, X plus Y plus Z plus W, तो एक्स की वैल्यू हो गई यहाँ पे 60 डिग्री, प्लस वाई की वैल्यू हो गई यहाँ पे 100 डिग्री, जेड की वैल्यू हो गई 120 डिग्री, प्लस डब्ल्यू की वैल्यू हो गई 100 डिग्री। तो 100 और 100 200, 200 और आई थिंक ये 360 होना चाहिए था, गलत कैसे आ रहा है, कोई मिस्टेक करी क्या अपन लोगों ने, होना तो नहीं चाहिए, बट क्या मिस्टेक हुई है चेक कर लो एक बार। X plus Y plus Z plus W, W जो है वो छः, okay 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 clear है। देखो 100 200 300, 360 होना चाहिए था, ये 120 कैसे आया, 120 मतलब ये एक्स आपका कितना आना चाहिए था 60 डिग्री, ओके ये 80 है तो वाई आपका 100 आ गया, जेड ये आपका 60 है तो 180 माइनस सिक्सटी छः सात आठ, 120 डब्ल्यू बराबर 100, तो इसका सम तो ये Quadiralterals है ना, तो एक्सटीरियर एंगल जो है उसका सम कितना होना चाहिए था, आई थिंक इसमें हमने कहीं ना कहीं कोई मिस्टेक की है, चेक करो, 360 से बराबर ऊपर तो आना ही नहीं चाहिए, क्या मिस्टेक करी अपन फिर से देख लेते हैं, कभी यहाँ पे मिस्टेक ना कर दी हो मैंने, मेरे को लग रहा है यहाँ पे, क्यों, क्योंकि 120 और 80 हो जाता है कितने, अस्सी नब्बे सौ दो सौ साठ और सम होता है 360, 260 तो ये तो 100 ही आया, सही तो है, ये 100 हुआ तो ये 80 होगा ना बेटा, है ना, ये 100 हुआ है तो ये 80 होगा क्योंकि 180 होता है ना सम, तो एंगल डब्ल्यू जो है वो 80 आएगा ना, डब्ल्यू को अपन ने कितना रख दिया, 100 रख दिया क्या, देखो ये 100 था, ये 180, तो ये तो 80 आएगा ना, 80, तभी मैं सोचूं गलती कहाँ हुई है, ठीक है, तो एक जगह पे आप 80 कर दो, अब देखो 360 आ गया, गॉट इट, समझ में आया, क्लियर, अगर समझ में आ गया तो जल्दी से थम्स अप कर दो और मुझे बता दो, गॉट इट। चलिए तो अब अपन कल क्या करने वाले हैं, कल आप लोग, आप सभी बच्चों के लिए मैं करवाऊंगा कल एग्जाम्पल। तो आज के लिए इतना काफ़ी है बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, खिलखिलाते रहना। Tata bye bye, take care, love you, keep supporting and keep sharing. बाकी आप रेगुलर बेसिस पे वीडियो देख ही रहे हैं, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, तो बाय बाय।